Hello everyone, welcome back to my channel तो चलिए आज का बहुत ही टेस्टी, delicious recipe हम आपके साथ सेयर करते हैं ये recipe आप रोटी के साथ, पराथे के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं बहुत टेस्टी होता है तो इसके लिए चार आलू उबाल लिये थे, मैस कर लिया था इस तरह से अब इसे हम एक बाल में transfer करेंगे अब एक तड़का पैन लेंगे, जिसमें दो चम्मच तेल डालेंगे आधा चम्मच चीरा डालेंगे और कुछ करी पत्ते डाल देंगे एक चोथाई चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे अब इस तड़के को हम आलू में डाल देंगे अब हम इसमें स्वात के अनुसार नामक और धनिया पत्ता डाल कर इसे मिला लेंगे तो हमारा टेश्टी मसाला बन कर तयार है अब हम इस मसाले को छोटे छोटे बॉल का आकार देंगे हमें ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है अगर आप अपने टमाटर के अनुसार इसका साइज ले सकते हैं जितना बड़ा आप टमाटर ले रहें उतना ही बड़ा ये आकार का आपको बॉल बनाना पड़ेगा तो इस तरह से मैंने टमाटर लिया है जो की नहीं बहुत ज़्यादा बड़ा है और नहीं बहुत ज़्यादा छोटा है और दोस्तों एक बात का धियान रखेगा ये टमाटर बहुत ज़्यादा पका हुआ नहीं रहना चाहिए इस तरह से इसका सारा गुदा हम निकाल लेंगे इस तरह से निकालने के बाद एक टमाटर उठाएंगे और इसमें ये किये आलू मसाला वला बॉल इस तरह से हम भर देंगे दोस्तों ये रेसिपी काफी टेस्टी लगता है खाने में इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते है चाफ़ल के साथ भी खा सकते है बहुत ज़्यादा तेस्टी लगता है आप एक बार जरूर बना के ट्राय करिएगा अब एक कड़ाई में दो चमस तेल डालेंगे अब हम इसे सारे टमाटर को कड़ाई में डाल कर एक मिनट के लिए पका लेंगे आप इसे ढख देंगे तो जल्दी पक जाता है ये हमें इसे जादा नहीं पकाना है बस सौफ्ट होने तक इस तरह से हमें एक मिनट के लिए ही पकाना है नहीं तो ये बहुत ज़्यादा गल जाएंगे अब हमें इसे निकाल लेंगे उसी कड़ाई में दो चमच और तेल डालेंगे और खड़े मसाले डाल देंगे जैसे कि जीरा, डलचीनी, इलाइची, लॉंग, तेजपत्ता अब हम इसमें दो चॉप किये हुए प्यास डाल देंगे और सौफ्ट होने तक इसे भून लेंगे अब हम इसमें एक चमच अद्रक लसुन का पेश्ट डालेंगे और उसे भी निला लेंगे इसके बाद हम इसमें सुखे मसाले डालेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर, एक चमच मिर्च पाउडर, एक चमच डालेंगे हम इसमें धनिया पाउडर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले जले नहीं अब हम इसमें टमाटर का पेश्ट डाल देंगे दो चम्मच के करीब मैंने डाला था थोड़ा सा पानी डाल करी से अच्छे से मिक्स कर ले और मसाले को कुछ देर भूने अब इसमें स्वात के अनुसार नमत आधा चम्मच गरम मसाला आधा चम्मच कसूरी में थी डाल कर मिला लेंगे एक कप के करीब पानी डाला है पानी डालने के बाद हम इससे इस तरह से छला लेंगे और इससे कवर करके दो मिनट के लिए पका लेंगे देखिए ये पकने के बाद इसका तेल उपर उपर आने लग गया है यानि अच्छे से पक गया है अब हम इसमें अपना टमाटर को डाल देंगे इसमें हम हाफ कब के करीब और पानी डाल कर इसे मिला लेंगे इसके बाद हम कवर करके 2-3 मिनट के लिए इसे और पका लेंगे तो लिजे हमारा बहुत ही टेस्टी सबजी बनकर तयार है जैसा कि आप देख रहे हैं कितना बढ़िया इसका टेस्टी लूक आ रहा है तब हम इसे परोश लेंगे दोस्तो अगर आपको मेरी रेशिपी अच्छी लगती है तो प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा शेयर करिएगा विडियो दिखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद झाल